Welcome back to Amazing Gyan Tech. तो फ्रेंड्स, इससे पहले आप जितना भी circular pocket milling programme देखे हो हमारा यूट्यूब चैनल पे, वो सभी में क्या होता है आपका कहाँ पे तो सब प्रोग्राम यूज होता था, नहीं तो कहाँ पे आपका आई जे के यूज होता था। तो आई जे के रंग डालेंगे तो आपका सर्कुलर पॉकेट प्रोग्राम नहीं रन होगा और सब प्रोग्राम नहीं करेंगे तो नहीं रन होता था। लेकिन अभी इस वीडियो में आप देखेंगे सिंगल ओनली वन ब्लॉक, आप देख सकते हो ये one block, one block use करके एक सर्कुलर पॉकेट मिलिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमेशा का तरह हम लोग दो प्रोसेस करना पड़ेगा। यहाँ पे एक तो आपका वर्क ऑफसेट लेना पड़ेगा और दूसरा है आपका आपका टूल ऑफसेट लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप मैं वर्क ऑफसेट ले रहा हूँ अप्रोक्सीमेटली कटर लगा के जी फिफ्टी फोर से जी फिफ्टी नाइन तक आप किसी में भी ले सकते हो। और आपका टूल ऑफसेट लेना पड़ेगा। टूल ऑफसेट मीन्स आप जो भी कटर लगा रहे हो, मान लो अभी मैं टी इलेवन पे एक, एक कटर लगा रहा हूँ, वो भी ट्वेल्व एन मिल, तो उसका टूल ऑफसेट ले लिया। और एक इंपॉर्टेंट है आपको, ये प्रोग्राम रन करेंगे तो आप जो डी डायमीटर दिया है यहाँ पे, डायमीटर ज्योमेट्री डी, तो यहाँ पे ट्वेल्व एन मिल यूज कर रहे हो, मीन्स ट्वेल्व यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप टेन एन मिल यूज करेंगे तो यहाँ पे आपको टेन लिखना पड़ेगा ज्योमेट्री में। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं उसका थोड़ा प्रोग्राम के ऊपर। नेक्स्ट देखेंगे प्रोग्राम रन करके। स्क्वायर ले लेंगे ब्लॉक, मान लीजिए मेरा स्क्वायर ब्लॉक है, ये जितना उसका, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मेरा आ, ये इसका जो डायमीटर है वो है twenty M M, all dimension in M M, और मेरे को डेप्थ कितना है टेन एम एम कट करना है। आप इससे भी ज़्यादा कर सकते हो, twenty fifty sixty no problem. और मेरा जो सेंटर है उसका origin X zero Y zero. Okay, तो यहाँ पे हमेशा का तरह जैसे उसका प्रोग्राम मोस्ट कॉमन प्रोग्राम जो आपका रहता है, देखेंगे ब्लॉक। तो यहाँ पे प्रोग्राम देखेंगे, मोस्ट कॉमन प्रोग्राम मीन्स आपका क्या है, कोई भी प्रोग्राम में ये मोस्ट कॉमन रहता है। जैसे आपका मान लो फर्स्ट आपका program number, program number first आपका प्रोग्राम नंबर रहता है। उसके बाद आपका जेड हमिंग, क्योंकि आपको कटर आप किधर भी है आपका स्पिंडल कोई भी पोजीशन पे, लेकिन आपको पहले जेड हमिंग करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम लोग जेड हमिंग कर दिया, ये हमिंग है, हमिंग, ओके, ये मोस्ट कॉमन है। उसके बाद आपको जो टूल नंबर मैं टी इलेवन पे मान लो एग्जांपल पे मैं टी इलेवन पे लगाया तो टी टूल नंबर यहाँ पे दिया, टूल नंबर और M six means tool call करेगा वो पॉकेट। ओके, तो टूल नंबर कॉल करेगा, टूल कॉल और स्पिंडल, स्पिंडल पे जो टूल मेरे को आना चाहिए ये है टी इलेवन। ओके, उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, उससे पहले कोई भी प्रोग्राम आप रन किया है, कैनन साइकिल कुछ भी रन किया तो वो सबको कैंसिल करना पड़ता है। जैसे G zero zero, G ninety, G forty cutter compensation cancel, then G forty nine, G eighty, G seventy, ये ब्लॉक आपको लगाना पड़ता है। ओके, कोई भी प्रोग्राम है ये ब्लॉक लगाना पड़ता है, एक कॉमन रहता है कैंसिल के लिए सब कुछ।
नेक्स्ट आपका क्या है, G zero zero G fifty seven क्या है, मैं वर्क ऑफसेट जो मेरा है ये वर्क ऑफसेट है जी फिफ्टी सेवन पे मैं लिया, G fifty seven X zero Y zero first position आ गया X zero Y zero. Okay, ये भी आपको लगाना पड़ता है, कोई भी प्रोग्राम में कॉमन रहता है। ओके, लेकिन ये जो पोजीशन है ये पोजीशन आपका प्रोग्राम जो पोजीशन है प्रोफाइल का उसी का ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन ये आपका मोस्ट कॉमन है, ये यहाँ से इतना तक। उसके बाद स्पिंडल स्पीड आपका कटर और मेटल के हिसाब से आप लगाएंगे स्पिंडल स्पीड और एम थ्री। उसके बाद G forty three H eleven, H eleven क्यों, मेरा टी इलेवन पे मैं कटर लगाया इसलिए एच इलेवन और Z twenty M M safety. तो सेम ये आपका most common block, okay most common block है टी इलेवन और एच इलेवन, ये आपका ऊपर डिपेंड करता है कौन से कितना नंबर कटर पे आप मतलब पॉकेट में लगाया, तो इसी हिसाब से T eleven T one T two तो लगा सकते हैं आप। और आपका जो वर्क ऑफसेट वो भी आपका ऊपर डिपेंड करता है, ये दोनों थोड़ा चेंजेबल है, लेकिन ये जो जितना भी आपका ये मोस्ट कॉमन है और प्रोग्राम नंबर भी वो आपका ऊपर डिपेंड करता है कितना प्रोग्राम नंबर आप लिखेंगे। नेक्स्ट जो है आपका मोस्ट कॉमन ब्लॉक है, एक ही ब्लॉक पे ये पूरा कट हो जाएगा आपका टेन एम एम डेप्थ कट होगा और ट्वेंटी एम एम डायमीटर भी कट होगा एक ही ब्लॉक पे। हम लोग यहाँ पे ट्वेल्व एंड मिल यूज कर रहे हैं, याद रखिए ट्वेल्व एंड मिल यूज कर रहे हैं। ओके, तो मेरा जो प्रोग्राम यहाँ पे आएगा जी थर्टीन, जी थर्टीन क्या है, circular interpolation clockwise direction. Okay, उसके बाद G ninety one Z minus point five, यहाँ पे मैं माइनस दिया point five, Z minus point five, then I six K ten, उसके बाद पॉइंट देना पड़ेगा आपको ये सब के लिए। उसके बाद क्यू थ्री और एल ट्वेंटी, यहाँ पे जो एल ट्वेंटी आप लिख रहे हो उसके बाद यहाँ पे ये पॉइंट देना नहीं पड़ेगा, लेकिन ये सब ब्लॉक में आपका पॉइंट देना पड़ेगा। यहाँ से इतना ब्लॉक में आपको पॉइंट देना पड़ेगा और एल में आपका पॉइंट देना नहीं पड़ेगा। उसके बाद आपका क्या है, फीड यहाँ पे डालना, फीड ट्वेल्व हंड्रेड डाल दिया। ये है लास्ट ब्लॉक। ये जो ब्लॉक है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपको, मैं आपको बता रहा हूँ ये ब्लॉक के बारे में थोड़ा। उसके बाद आपका G zero zero J twenty M M, then M zero five, M zero nine, G twenty eight, G ninety one, Z zero, M thirty. Okay, आप देख सकते हो जैसे मैं लगा दिया। उसके बाद आपका ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी मोस्ट मतलब कॉमन ब्लॉक है। Circular interpolation clockwise direction, okay G thirteen और जी नाइन्टी वन यहाँ पे इंक्रीमेंटल मोड पे लेगा, G ninety one incremental mode लेगा। और एक बार में कितना हमारा जेड पॉइंट फाइव डेप्थ लगा, एक बार में आपका जेड पॉइंट फाइव डेप्थ लेगा, डेप्थ एक बार में आपका पॉइंट फाइव डेप्थ है। ये आपका मेटेरियल और कटर के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, इसी हिसाब से आप one M M two M M depth भी दे सकते हो, नो प्रॉब्लम। उसके बाद जो आई है यहाँ पे आई का वैल्यू क्या है, मिनिमम आप वन एम एम भी दे सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है। आई का वैल्यू क्या है आपका, मान लो यहाँ पे मैं ट्वेल्व एंड मिल यूज कर रहा हूँ, आई का वैल्यू यहाँ पे मैं ट्वेल्व एंड मिल यूज कर रहा हूँ। ओके, तो आई का वैल्यू कितना होना चाहिए, जो ट्वेल्व का एंड मिल उसका रेडियस वैल्यू कितना है, रेडियस मीन्स उसका आधा कितना है, six M M, six M M है उसका। आई का वैल्यू उससे ज़्यादा आना चाहिए, आई का value greater than end mill radius. Okay, आप यहाँ पे जो स्टार्टिंग है, आई मीन्स क्या है, आप जो यहाँ पे जो सर्कुलर इंटरपोलेशन जैसे कट होगा तो ये स्टार्टिंग जो पॉइंट है, स्टार्टिंग पॉइंट ऐसे जो रोटेशन होता है तो वही है आपका आई का वैल्यू कितना होगा स्टार्टिंग में। तो आप यहाँ पे six M M, seven M M, eight M M, nine M M डाल सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है कुछ भी। आप जो जितना भी ट्वेल्व एंड मिल है, ट्वेल्व एम ट्वेल्व एम एम तक आप डाल सकते हो, उससे भी ज़्यादा भी डाल सकते हो, लेकिन यहाँ पे मेटल आपका छोड़ देगा। एक बार आप ट्राई कीजिए, वन एम एम डाल सकते हो, आई कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आप जितना आपका मर्जी है आप डाल सकते हो। ओके, नेक्स्ट आपका के का वैल्यू, के आपका इंपॉर्टेंट है। के थोड़ा आप अगर के का वैल्यू इधर इधर करेंगे तो आपका जो यहाँ पे ट्वेंटी एम एम आपको कट करना है और ट्वेंटी एम एम कट नहीं होगा, उससे ज़्यादा कट हो जाएगा, नहीं तो उससे कम कट हो जाएगा। के मीन्स क्या है, के मीन्स आपका यहाँ पे जो आई का वैल्यू यहाँ पे ये इतना जो स्टार्टिंग होता है ये है आपका आई का वैल्यू। के मीन्स क्या है, ये सेंटर से इधर तक, ये सेंटर से मतलब मान लो ये मेरा डायमीटर है, टोटल डायमीटर ट्वेंटी एम एम, तो ये सेंटर से इधर तक जितना जो वैल्यू है मेरा टेन एम एम वैल्यू है, वही है मेरा के। ओके, ये सेंटर से इधर मीन्स उसका रेडियस, डायमीटर का रेडियस जितना है, डायमीटर हमारा ट्वेंटी, उसका रेडियस कितना है इधर आएगा मेरा टेन एम एम आएगा, तो वही हो गया मेरा के का वैल्यू। ओके, के मीन्स क्या है मेरा मैक्सिमम कितना रेडियस तो कटेगा ना टेन एम एम, इधर से ये इधर से ये डिस्टेंस मैक्सिमम टेन एम एम काटेगा, टेन एम एम से पूरा राउंड सर्कल ही घूमेगा। ओके, तो यह इसलिए मैं के का वैल्यू टेन एम एम दिया। और क्यू क्या है, क्यू की मीन्स क्या है, ये जीरो से आपका ये यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन ले लिया ना, एक्स जीरो वाई जीरो, यहाँ से कितना बार से टेन एम एम तो काटेगा। ओके, तीन बार, थ्री टाइम, थ्री टाइम में दे दिया यहाँ पे, थ्री टाइम से टेन एम एम तक काटेगा। ओके, तो यहाँ पे मेरा जो टोटल डायमीटर सर्कल कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा डायमीटर। और उसके बाद आपका आई और क्यू ये दोनों इंपॉर्टेंट नहीं है, ये दोनों आप कुछ भी डाल सकते हो। ओके, लेकिन के आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक बार अच्छा तरह से देख लीजिए। ओके, नेक्स्ट आपका जो एल का वैल्यू, एल मीन्स क्या है, मेरे को यहाँ पे कितना कट करना है, टेन एम एम डेप्थ कट करना है। तो मेरे को एक बार कितना कट कर रहा है, पॉइंट फाइव डेप्थ कट कर रहा है। तो पॉइंट फाइव डेप्थ कट करूंगा एक बार मीन्स टेन एम एम कट करना है, तो कितना टाइम मेरे को डेप्थ लेना पड़ेगा, twenty time. Okay, twenty time depth लेकर कट करेगा तो उस टाइम मेरा कंप्लीट होगा टेन एम एम डेप्थ। ओके, तो के एल मीन्स आपका लूप, मेरे को ट्वेंटी टाइम वो डेप्थ लेगा। एक बार पॉइंट फाइव ले लिया, कट हो गया, फिर पॉइंट फाइव लिया, मान लो ये पॉइंट फाइव लिया, कट हो गया, फिर पॉइंट फाइव लिया, कट हो गया, फिर पॉइंट फाइव लेगा, फिर कट होगा। तो ये ट्वेंटी बार पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव डेप्थ होगा तो मेरा टेन एम एम डेप्थ यहाँ पे कंप्लीट होगा। ओके, उसके बाद आपका फीड यहाँ पे मैं बारह सौ दिया, आप आपका मर्जी है, आप जितना दे सकते हो। ओके, और एक एग्जांपल आपके लिए यहाँ पे लिया है, आप देख सकते हो। जैसे मेरा ये डायमीटर कितना सिक्सटी एम एम डायमीटर है और same X zero Y zero, और उसका डेप्थ कितना मेरा यहाँ पे मैं ट्वेंटी एम एम डेप्थ लिया। ओके, तो इसका प्रोग्राम क्या होगा आपका same G thirteen Z ninety one, यहाँ पे मैं Z minus one M M नहीं तो टू एम एम दे दूंगा, यहाँ पे मैं टू एम एम दूंगा। वहाँ उससे पहले मेरा पॉइंट फाइव था, यहाँ पे मैं टू एम एम दे दिया, टू एम एम। और आई मेरा कितना, ये भी मैं यूज़ करूँगा, यहाँ पे सिक्सटी दिया ना, तो सिक्सटी नाइन मिली यूज़ करूँगा। ओके, सिक्सटी नाइन मिली यूज़ करूँगा, तो इसलिए मैं टू एम एम डेप्थ दिया, ज़्यादा दिया। और मेरा आई का वैल्यू कितना होगा, आई का वैल्यू मैं मान लो एट, एट एट सिक्सटीन हुआ ना, एट नहीं तो नाइन ले लूँगा आई का वैल्यू नाइन। ओके, आई का वैल्यू नाइन, आई का वैल्यू आपका इंपॉर्टेंट नहीं है, नो प्रॉब्लम। उसके बाद आपका क्या रहता है, के, के का वैल्यू आपका इंपॉर्टेंट है। के का वैल्यू आपको कितना लेना पड़ेगा, के का वैल्यू कितना है, मेरा जितना भी डायमीटर यहाँ पे सिक्सटी मान लो, तो इसका आधा इधर कितना आएगा, रेडियस कितना आएगा, थर्टी ना, तो इसका यहाँ पे मेरे को के का वैल्यू थर्टी लेना पड़ेगा, के का वैल्यू थर्टी। और उसके बाद आपका जो क्यू है, Q sixteen N mil, okay sixteen N mil cut करेगा, कितना बार पासेस कट करने से इधर तक टच करेगा, ये थर्टी एम एम मेरे को जाना है, थर्टी यहाँ से ये थर्टी जाना है, सिक्सटीन एल बी, तो तीन बार से आराम से हो जाएगा ना, तीन थ्री टाइम से, तो यहाँ पे मैं थ्री टाइम ले लिया, क्यू का वैल्यू थ्री ले लिया। और उसके बाद क्या है मेरा जो एल, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। ओके, एल और के, तो एल का कितना हमको मेरे एक मेरे को एक बार टू एम एम कट करना है, और कितना तक जाएगा ये ट्वेंटी एम एम डेप्थ जाएगा। ट्वेंटी एम एम मीन्स टेन बार जाने के बाद ये ट्वेंटी हो जाएगा ना, टेन बार जाने के बाद एक बार टू मीन्स टेन बार जाएगा इंटू टू, तो ट्वेंटी हो गया ना डेप्थ, तो ट्वेंटी एम एम डेप्थ कट करेगा ना, इसलिए मैं यहाँ पे एल का वैल्यू ट्वेंटी ले लूँगा, सॉरी टेन ले लूँगा। एक बार टेन एम एम जाने के बाद मीन्स two M M depth, two M M depth दस बार लेने के बाद आपका ट्वेंटी एम एम डेप्थ हो जाएगा। ओके, उसके बाद फिर पंद्रह सौ हो गया ना। बहुत आसान है ये प्रोग्राम आपका, आपका आई जे के उसका प्रॉब्लम नहीं है, उसके साथ आ, सब प्रोग्राम सब प्रोग्राम उसका भी प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सिंपल प्रोग्राम है, आपको ये जी फोर थर्टीन या टू जी ट्वेल्व भी आप डाल सकते हो, नो प्रॉब्लम। और आपको नाइन्टी वन यहाँ पे करना पड़ेगा, ये प्रोग्राम आपको नाइन्टी वन में करना पड़ेगा। और जेड आपको मेटल का ऊपर डिपेंड करता है, जितना भी आपका ऊपर डिपेंड करता है, मटेरियल और कटर का ऊपर डिपेंड करता है। मैं यहाँ पे टू एम एम दिया। आई का वैल्यू आपका नो प्रॉब्लम, आई आप खुद देख सकते हो, एक ट्रायल करके देखिए ये प्रोग्राम रन करके आई का मीनिंग क्या है। उसके बाद के मीन्स आपका जितना भी डायमीटर है उसका रेडियस वैल्यू डालना पड़ेगा यहाँ पे, और क्यू आपका पासेस क्यू भी आपका इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद एल मीन्स लूप, दस बार कट करेगा two M M, two M means मेरा ट्वेंटी एम एम डेप्थ हो जाएगा। उसके बाद फीट, ओके। तो यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट है आपका, मान लो मैं ये के थर्टी डाला ना, तो आपका मान लो ये टी सिक्सटीन, टी वन पे मैं सिक्सटीन एम एम लगाया हूँ, तो उसका जो डी डी ज्योमेट्री है उधर मेरे को लिखना पड़ेगा सिक्सटीन, ओके। उधर मेरे को ये लिखना पड़ेगा, डी ओ आर एक रहता है और डी एक, एक है डी ज्योमेट्री, वहाँ पे मेरे को सिक्सटीन एम एम लिखना पड़ेगा। सिक्सटीन एम एम नहीं लिखूंगा तो ये मेरा जो डायमीटर है सिक्सटी, ये उससे ज़्यादा कट कर लेगा, मीन्स थर्टी, ये थर्टी कट किया सिक्सटी, और कटर का जो दोनों साइड कितना है एट एट सिक्सटीन, मीन्स ये कितना हो गया सिक्सटी प्लस सिक्सटीन सिक्स, ये वन सेवन सेवेंटी सिक्स डायमीटर उसका हो जाएगा, ओके। तो इसलिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जो आपका सिक्सटीन एम एम यूज कर रहा है मीन्स जी ज्योमेट्री बॉक्स ज्योमेट्री पे आपको सिक्सटीन एम एम लिखना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एक एग्जांपल में ट्वेल्व एम एम यूज किया तो यहाँ पे मैं ट्वेल्व एम एम लिखा हूँ, ओके। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स दीजिए। मिलेंगे आपका चॉइस वीडियो में, तब तक नमस्ते।